शिम्ला भाजपा मीडिया पुर्बारी कड नंदा ने बताया कि भाजपा प्रदेश अधियक्षी डॉक्टर राजीव बिंदल ने नहान विधान सभा छेत्र के हरीपोर खोल पंचायत में आपदा से हुए नुकसान का जाइजा लिया और दुख प्रकट करते हुए बताया क कि जिस प्रकार से वर्तमान सरकार ने कारे किया है अभी तक इस छेत्र को कोई भी राहत नहीं पहुचा पाई है केवल धरातर पर काम करने का प्रिचार यह सरकार कर रही है पर वर्तमान सरकार धरातल पर कुछ भी नहीं कर पा रही है भारतिये जनता पार्टी ने आने को से पहर्पित करती हुए मात्मा गांदी की दिये गए मूल सिधान्तों को याद किया और जिस प्रकार से प्रधान मंत्री नरेंदर मोडी ने के लिए जाने का कारी किया है उसकी प्रशन साकी नंदा ने बताया कि डॉक्टर राजीव बिंदल ने गांदी जैन्थी के अफसर पर नहान विदान समद छेत्र के हरिपूर खोल पंचायत में गुरु रविदास प्रांगड में दलित समुदाय के साथ बैठा करती हुए साम खोल पंचायत में आज आपदा के समय में जो नुकसान हुआ है उसके बारे में भी जाइजा लिया उनने दुख प्रकट किया कि अभी तक वर्तमान सरकार ने धरातल पर कोई काम नहीं किया वर्तमान सरकार ने केवल मात्र धरातल पर परचार करने का प्रयास किया है पर इस सरकार ने किसी भी परकार की राच जनता को नहीं बुचाई जो काम क्या उसे विपरीतर होकर बारत्यजंतापाटी के कारिकरताओं ने जो है दरातल पर लोगों की सेवा भी करी है और आपदा में उत्तम कार्यावे किया है उसके उपरांत डॉक्टर राजी बिंदल ने इसी पंचायत में महात्मा गांधी को याद करते हुए उनके चित्तर पे पुश्पांजली अर्पित करी और उसके उपरांत जो है दलित समुदावे की बैठकली जहां पे समराजिक समरस्ता की बात करी उन्होंने परदान मंतरी ने जिस प्रकार से महात्मा गांधी जी के सिधानतों को आगे ले जाया है उसके बारे में भी जो है उनकी वावाई करी और उसके साथ ही जो है दलित समुदावे के साथ उन्होंने समराजिक रस्ता में और किस प्रकार भाजपा सेवा बस्तियों में कारे करी है उस कारे करम के बारे में चर्चा की